हम देखेंगे Scrum Master क्या होता है। तो Scrum Master एक role है। Scrum Master मतलब अगर आप किसी कंपनी में जाएं तो Scrum Master एक ऐसा व्यक्ति होगा जो टीम को गाइड करने और उनकी मदद से प्रोजेक्ट को स्मूथली और एफिशिएंटली कंप्लीटली करवाने में आपकी मदद करेगा। तो स्क्रम जो होता है, स्क्रम जो एक होता है, एक framework है जो कि Agile Methodology अगर आप जानते हो तो उस पर बेस्ड होता है, जिसमें प्रोजेक्ट को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके काम कराया जाता है। अब Scrum Master का काम क्या होता है, वो टीम को जो फोकस में रखता है और उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में हेल्प करता है और इंश्योर करता है कि टीम में बिना किसी रुकावट के आपका जो गोल है वो अचीव कर रही है या नहीं कर रही है। अगर टीम के, अगर मैं इसको कहूँ ये टीम के लीडर होते हैं, अगर आप टीम के बहुत सारे आपके अंदर एम्प्लॉयज़ हैं तो उनका ये लीडर होगा जो अपनी टीम के साथ मिलके हर प्लान, हाँ, टीम के साथ मिलके वर्क प्लान और डेली मीटिंग्स को मैनेज करते हैं। Scrum Master प्रोजेक्ट में टाइम मैनेजमेंट और कोलेबोरेशन को इम्प्रूवमेंट करते हैं, इम्प्रूव करते हैं और जिससे कि प्रोजेक्ट जो है आपका वो टाइमली कंप्लीट हो सके। तो ये सब काम है Scrum Master का। तो अब हम आगे और देखेंगे कि इसके अंदर और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं। तो पहला अगर हम बोलें तो टीम को गाइड करना, सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी जो Scrum Master की है वो है टीम को Agile और Scrum framework के प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग काम कराने में गाइड करता है ये Scrum Master, और इंश्योर करता है कि हर इंसान अपने role और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को सही तरीके से समझे। अ, अगला अगर मैं बात करूं तो डेली स्टैंड अप्स, स्टैंड अप्स को कंडक्ट, कंडक्ट कराना। अगर आपने देखा होगा कंपनी में मीटिंग्स बहुत होती रहती है, तो हर रोज छोटी-छोटी मीटिंग्स या डेली स्टैंड अप्स, इनको अपन लोग मीटिंग्स को ही डेली स्टैंड अप्स कहते हैं, इनको ऑर्गेनाइज करना जिसमें टीम अपने काम के प्रोग्रेस और इश्यूज को discuss करती है। Scrum Master इसमें टाइम मैनेजमेंट और फोकस को मेंटेन करता है। ठीक है, अगला जो है हमारा ये है रोड ब्लॉक्स को दूर करना। तो अगर किसी टीम मेंबर्स को कोई काम में कोई प्रॉब्लम आती है तो Scrum Master उन्हें रिमूव करने में हेल्प करता है और इन्हें हम लोग कहते हैं इम्पेडिमेंट्स, इसको कहते हैं, इनको कहा जाता है। अगला जो है स्प्रिंट प्लानिंग और रिट्रोस्पेक्टिव मीटिंग्स। तो Scrum Master स्प्रिंट प्लानिंग और रेट्रोस्पेक्टिव जो मीटिंग्स हैं उनको भी ऑर्गेनाइज करता है, जिसमें टीम Agile स्प्रिंट के साथ टास्क को प्लान करती है और पिछले स्प्रिंट के काम को रिव्यू करती है। अगला जो है स्टेक होल्डर्स से कम्युनिकेशन, स्टेक होल्डर्स के साथ कम्युनिकेशन भी काम कौन करता है, स्टेक जो अपना Scrum Master वो करता है। स्टेक होल्डर जैसे कि प्रोजेक्ट मैनेजर और क्लाइंट और ये सभी आपके स्टेक होल्डर्स होते हैं।
तो इनके साथ डेवलपमेंट टीम और इनके और डेवलपमेंट टीम के बीच में ब्रिज बन के काम करता है। तो भाई जो डेवलपर्स हैं वो कुछ कर रहे हैं और क्लाइंट से कुछ रिक्वायरमेंट्स आ रही है, तो उनके बीच में भी जो क्लाइंट काम करेगा वो अपना Scrum Master काम करेगा। तो ये दोनों की तरफ से एक्सपेक्टेशन और रिक्वायरमेंट को क्लियर करते रहते हैं ना। अगला जो है हमारा इसका टास्क जो है वो है रोल जो काम है वो है टीम के वर्कफ्लो को ऑप्टिमाइज करना। तो टीम के का काम जो है प्रोसेस के स्ट्रीमलाइन और एफिशिएंट बनाने में मदद करता है ये, और जैसे कि कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट प्रैक्टिसेस को इम्प्लीमेंट करना। तो ये सभी चीज़ें हमारी जो हैं इसकी Scrum Master के रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, ठीक है। अगला जो है, आप Scrum Master के लिए आपको कौन कौन सी स्किल आना चाहिए, तो इसके लिए हम लोग बात कर लेते हैं। सबसे पहली जो चीज़ है वो है आपकी कम्युनिकेशन स्किल। अब कम्युनिकेशन स्किल क्या होती है, Scrum Master को अच्छी तरीके से कम्युनिकेट करना आना चाहिए ताकि वो टीम और स्टेक होल्डर्स के बीच में इफेक्टिवली कम्युनिकेट करके मेंटेन करके चल सके। अगला जो है वो हमारा है problem solving skill. Scrum master को किसी भी तरह के इश्यूज को सॉल्व करने के लिए कैपेबिलिटी होना चाहिए और ताकि टीम को स्मूथली अपना काम वो कर सके। टीम जो है अपनी आपके अंडर में जो पूरी टीम है स्मूथली अपना काम कर सके। लीडरशिप क्वालिटीज़ आपको आना चाहिए, स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटी होना बहुत ज़रूरी है। पर ये सर्वेंट लीडर होते हैं। सर्वेंट लीडर मतलब जो अपने टीम को एम्पावर करते रहते हैं और उन्हें आगे बढ़ने के लिए सपोर्ट करते रहते हैं। कंफ्लिक्ट रिजोल्यूशन आना चाहिए। टीम में अगर कोई कंफ्लिक्ट आते हैं तो Scrum Master उन्हें हैंडल करते रहते हैं, कि इंश्योर करते रहते हैं कि टीम के बीच में एक हेल्दी वर्किंग रिलेशनशिप बना रहे। अगला जो हमारा टाइम मैनेजमेंट स्किल भी Scrum Master का काम है, एक स्किल है। तो टाइम मैनेजमेंट को भी आना चाहिए ताकि मीटिंग्स टाइमली और इफेक्टिवली रहे और प्रोजेक्ट टाइमली डिलीवर हो। अगला जो है हमारा Agile और स्क्रम नॉलेज, इन सब की दो दो चीज़ों की इसको नॉलेज होना चाहिए, Agile की और स्क्रम की। इसकी सॉलिड अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। Scrum Master को ये मालूम होना चाहिए कि मेथोडोलॉजी का किस का कैसे इन्होंने यूज़ करना है और प्रोजेक्ट को स्मूथली कैसे कंप्लीट किया जा सकता है। अगला जो है वो एडेप्टेबिलिटी। Scrum Master को चाहिए कि साथ जो Scrum Master को चेंजेस के साथ क्विकली अडेप्ट करना आना चाहिए, ताकि क्योंकि जो Agile प्रोजेक्ट में चेंजेस हमेशा आते ही रहते हैं, हमेशा बार बार आपके पास चेंजेस आते रहते हैं, तो आपको इसमें एडेप्टेबिलिटी Scrum Master में होना चाहिए। तो ये थी हमारे पास जो Scrum Master है उसकी Skills Skills क्या क्या स्किल सेट होना चाहिए। अब सबसे अच्छी बात, अब अब मेन जो चीज़ है कि Scrum Master बना बनना कैसे है, इसकी नॉलेज कैसे हमको लेगी। तो सबसे पहले Agile Methodology और Scrum Framework को डीपली समझना बहुत ज़रूरी है अगर आपको Scrum Master बनना है तो। Agile Project Management के प्रिंसिपल और वैल्यूज़ को समझना पड़ता है और स्क्रम कैसे काम करता है ये हमको सीखना बहुत ज़रूरी होता है। Scrum Guide पढ़ना हेल्पफुल होगा क्योंकि इसमें स्क्रम के Roles और इवेंट्स जैसे कि स्प्रिंट, डेली स्टैंडअप्स और आर्टिफैक्ट्स जैसे कि प्रोडक्ट बैकलॉग, इनका डिटेल में एक्सप्लेनेशन होता है। तो ये सब चीज़ें आपको इससे आप सीख सकते हैं, ठीक है। अगला जो है सर्टिफिकेट लेने का, कैसे लें हम लोग सर्टिफिकेट, तो सर्टिफिकेट इसमें दो तरीके के हम लोग ले सकते हैं। एक तो है सर्टिफाइड Scrum Master जिसको कहते हैं हम लोग सी एस एम। तो ये एक पॉपुलर सर्टिफिकेशन होता है जिसमें स्क्रम अलायंस के थ्रू ऑफर किया जाता है, स्क्रम अलायंस के थ्रू ऑफर किया जाता है और इसमें आपको बेसिक और एडवांस कंसेप्ट के कंसेप्ट जो Scrum Framework के बारे में आपको पढ़ाया जाता है। अगला जो है वो है प्रोफेशनल Scrum Master, जिसको हम लोग कहते हैं पीएसएम। तो ये certification Scrum dot O R G के थ्रू मिलता है और ये भी हाईली वैल्यूड है। इसमें आपको स्क्रम के फंडामेंटल्स के अलावा प्रैक्टिकल स्क्रम और सिनारियोज के लिए भी प्रिपेयर करता है आपको ये। तो सर्टिफिकेशन आपके नॉलेज को वैलिडेट करते हैं और रिक्रूटर्स के लिए आपकी स्किल को विजिबल बनाते हैं, तो आपको आसानी से जॉब भी मिल सकती है अगर आप स्क्रम मास्टर्स के सर्टिफिकेशन कर सकते हैं। तो अब Scrum Master के टूल्स कौन-कौन से हैं, उनको कैसे यूज़ करना सीखना, तो अगर आपने सुने हो जीरा, ट्रेलो, आसाना और मंडे डॉट कॉम, तो ये जैसे Project Management के टूल्स इनको इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। जीरा, जीरा का नाम आपने बहुत सुना होगा, अधिकतर जीरा टिकट हम लोग रेज करते हैं हर चीज़ के लिए, हर कंपनी से अब इन टाइप के टूल्स को यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है। तो ये टूल्स स्क्रम प्रोजेक्ट के लिए प्लान और मैनेज करने के लिए काफ़ी मददगार होते हैं और अगर इनकी कैसे यूज़ करना है ये Scrum Master को पता होना चाहिए। सॉफ्ट स्किल डेवलप करना चाहिए आपको, सॉफ्ट स्किल आपको डेवलप करना पड़ेगी, इसमें कम्युनिकेशन और लीडरशिप, लीडरशिप स्किल, स्किल जो हो गई आपकी, और प्रॉब्लम सॉल्विंग और कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्यूशन जो कि हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ये सब चीज़ें आपको आना चाहिए। और स्क्रम टीम के साथ वर्क एक्सपीरियंस ये भी आप ले सकते हैं अगर आपको बनना ही है Scrum Master तो। किसी अगर आपके पास कोई स्क्रम टीम के साथ काम करने का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, जो ये भी एक अच्छे लिए आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। और स्क्रम टीम में किसी भी रोल में framework एक्सपीरियंस लेना आपको काफ़ी चीज़ें सिखा सकता है। अगर आप Scrum Master का रोल इनिशियली किसी स्मॉल प्रोजेक्ट में भी कर सकते हैं, जिसके कि आपको रियल वर्ल्ड एक्सपीरियंस मिलेगा और आपकी प्रैक्टिकल स्किल डेवलप होंगी। तो ये सब चीज़ें हैं जिनसे आप कर सकते हैं। एक और चीज़ जो मिस हो रही है वो है नेटवर्किंग और कंटिन्यूस लर्निंग। तो अगर आप कम्युनिटी का जान, नाम जानते हैं तो ये कंटिन्यूस लर्निंग तो है जिसमें कि आप स्क्रम कम्युनिटी में आप नेटवर्किंग बहुत ज़रूरी है, जैसे कि आप स्क्रम इवेंट्स जो होते हैं, वेबिनार्स होते हैं, ऑनलाइन फोरम्स होते हैं, लिंक्डइन और स्क्रम अलायंस कम्युनिटीज़ हैं बहुत सारी, इनका भी आप हिस्सा बन सकते हैं, जिससे कि आपको बहुत कुछ सीखने में आपको हेल्प मिलेगी, है ना। अब जॉब के लिए अप्लाई कैसे करना है, तो जॉब के लिए सर्टिफिकेशन के लिए कुछ एक सर्टिफिकेशन और कुछ एक्सपीरियंस के बाद आप entry level Scrum Master position के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें कुछ कंपनीज को फ्रेशर्स को भी Scrum Master को ट्रेनी या जूनियर रोल में रिक्रूट करती है। अब India में Scrum Master की सैलरी अगर हम बोलें, सैलरी डिस्कस करें तो सैलरी अगर हम करें तो एंट्री लेवल पर Scrum Master जिसमें जीरो से दो साल का एक्सपीरियंस हो तो उसको पाँच से आठ लाख रुपए साल के आपको ईजिली मिल जाते हैं स्टार्टिंग में। तो पाँच से आठ लाख रुपए सैलरी आप स्टार्टिंग में ले सकते हैं शुरू के एंट्री लेवल में। अगर आप सर्टिफाइड हो जाते हैं सी एस एम यानी कि सर्टिफाइड Scrum Master या प्रोफेशनल Scrum Master में, तो उनके लिए सैलरी थोड़ी और हायर हो जाती है। अगर आप सर्टिफिकेशन भी ले लेते हैं तो और आपको हायर सैलरी मिल सकती है। तो मिड लेवल सैलरी अगर आप दो से पाँच साल का आपको एक्सपीरियंस हो जाता है तो उसके बाद आपकी जो सैलरी है वो आठ से लेकर पंद्रह लाख तक आप आसानी से इसमें ले सकते हैं।
अगर आप सीनियर Scrum Master बन चुके हैं तो अगर पाँच फाइव प्लस ईयर का एक्सपीरियंस हो चुका है आपको इसमें, तो वहाँ फिर आपको पंद्रह से पच्चीस लाख रुपए बड़े आराम से मिलेगा। और बहुत केस में आज के समय तीस लाख रुपए, पैंतीस लाख रुपए, इनफैक्ट चालीस लाख रुपए तक लोग उठा रहे हैं बड़े आराम से। जिनको ज़्यादा थोड़ा सा हो गया है वो Agile coach बन चुके हैं या लीड Scrum Master जिनको कहते हैं, Agile coach हो जाते हैं। जिनको थोड़ा ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाता है, आठ से दस साल का एक्सपीरियंस हो जाता है या फाइव प्लस ईयर का एक्सपीरियंस भी हो जाता है, तो वो भी Agile coach बन सकते हैं। इसमें भी आपको पच्चीस से चालीस लाख रुपए तक सैलरी आप उठा सकते हैं। और ये सीनियर लेवल पोजीशन है जिसमें कैंडिडेट Agile प्रोसेस को पूरा ऑर्गेनाइज करना और प्रमोशन और इम्प्लीमेंटेशन करता है। Agile coach या लीड Scrum Master के लिए सैलरी और भी हाई हो सकती है। स्पेशली अगर आप टॉप IT कंपनीज में, एमएनसी में काम कर रहे हैं तो फिर आपका पैकेज बहुत अच्छा जा सकता है, फिफ्टी प्लस भी जा सकता है। तो ये सब था Scrum Master के बारे में। और आज के समय में ये बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, तो अगर आप इस दिशा में जाना चाहते हैं तो आप सर्टिफिकेशन ले सकते हैं। और इसके लिए आपको ज़रूरी नहीं है कोई टेक्निकल स्किल आती हो, थोड़ा बहुत टेक्निकल स्किल जो हम लोग पढ़ते हैं ग्रेजुएशन में वो भी अगर आपको आती है तो वो भी आपका चल जाएगा। अगर आप एमबीए हैं, बीटेक हैं, कुछ भी हैं, तो वो आपके लिए, ये सभी के लिए ये Scrum Master कोर्स बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और थोड़ा सा आपको इसके Scrum Master को जानने में आपको इससे मदद मिलेगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक ज़रूर करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल का सब्सक्राइब बटन वो भी आप दबा के जाइए। Thank you for watching.